Hello friends, welcome back to my channel तो friends, बहुत दिनों बाद, I think बहुत महीनों के बाद मैं आ गई हूँ तो कुछ एक HPGK के questions लेके और ये questions बहुत ही important है I think जो मैंने पिछे जो वीडियो टाली है उनमें ये नहीं करवाए थे और अभी मैंने 2023 के कुछ exam देखे और 2022 के तो मैंने जो भी questions नहीं करवाए थे वो इसी वीडियो में डाल दिये है तो friends, अगर आपको मेरा channel अच्छा लगता है तो please subscribe करें, share करें videos को और like करें और जो भी आपके friends HPGK की त्यारी कर रहे हैं, किसी भी exam की त्यारी कर रहे है HPK, तो HPGK बहुत important topic है तो आप उसके साथ मेरी video share कर सकते हैं तो start करते हैं Now first question is The state game of Himachal Pradesh is तो ये question जो है, अभी जो recently exam हुए है, उनमें पुछा गया है कि state game कौन सा है Himachal Pradesh का तो बहुत सारे बच्चों ने जो है, उसमें comment लिख के लिए हुए थे कि खोको है किसी ने कबटी लिखा तो जो state game है Himachal Pradesh का वो volleyball है Now second question है गांधी fair is celebrated at which place in Himachal Pradesh या गांधी मेला Himachal Pradesh के किस स्थान में मनाये जाता है तो अगर जैसे कि स्थान पूछा हुआ है तो वो है अंबोवा में और अगर district पूछा जाता है तो वो है सिर्मौर में ठीक है तो यहां पे जो है 30 चनवरी को हर साल जो है गांधी जी की शहीदी दिवस के दिन जो है यह मिला लगाया जाता है और आपको एक और जानकरी दे दूँ कि जो अंबोवा है सिर्मौर में वहां पे गांधी जी का मंदिर भी है तो यह भी important question है कि कहां पे है तो वो है अंबोवा में गांधी जी का मंदिर भी है और गांधी जी का मेला भी लगता है कब 30 जनवरी उनके शहीरी दीवस वाले दिन जो है यह मिला लगता है और कितने दुनों तक लगता है तीन दिन तक यह चलता है तो यहीं से दो तिन question बन जाते हैं सबसे पहला यह question बनता है फर्स्ट म्यूजिक स्टूडियो जो है हिमाचल का कौन सा है तो वो है साउंड ओप मौंटेंज सेकिंड कब एस्टेबलिश हुआ था 1986 में कहां पे हैं मन्डी डिस्टिक में हैं ना फर्ट क्वेश्चन इस वेर इस मनूरंग शाला situated in HP मनूरंग शाला जो है हिमाचल परदेश में कहां पे स्थित है तो यह है मनानी में next है which festival of HP is also called प्रिख्वी पूजा तो यह question मेरे लिए भी new था कि कौन से किस त्योहार को प्रिख्वी पूजा के नाम से बोला जाता है तो वो है चेरवाल को प्रिख्वी पूजा के नाम से जाना जाता है यह एक तरह का त्योहार है और एक question यह भी पूछा दा कि चेरवाल जो त्योहार है किस त्योहार है किस त्योहार में मनाये जाता है तो यह कुल्लू और चम्बा दोनों में ही मनाये जाता है बस यह difference है कि कुलु में इसको हम जानते हैं बंदराजो के नाम से, बंदराजो इस चेरवाल तेहार का नाम वहाँ पे बंदराजो है और चंबा में हमें इस तेहार को जानते हैं पत्रोडू. अगर हम कुलू डिस्टिक के बात की जाए तो बंदराजों में पशु पूजा की जाती है और चंबा में पत्रोडू इस तिहार का नाम है पत्रोडू इस तिहार में आपने सुना होगा पत्रोडू ये अर्भी के पत्तों का एक बनाये जाता है आपने सुना होगा पत्रोडे शुशूर मुनेस्ट्री इस लुकेटर इट बीच प्लेस इन हिमाचल परदेश तो शुशूर मठ जो है के लॉंग में के लॉंग कहां पे हैं और अगर डिस्टिक की पूछ जाए तो लहौल्स पूति आप देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है करनल शेर जंग नेशनल पार्क सिच्ट्टर इन विच डिस्टिक ऑफ एच पी तो यकीन मानिये ही क्वेश्चन मेरे लिए भी नियू था बट जब मैंने देखा इसका अंसर ओमाई गॉड मैंने का यह तो आता था आपको बता है जब मैंने नेशन नेशनल पार्क है हिमाचल परदेश में कब वह एस्टैबलिश हुए है ठीक है बट यह क्वेश्चन जो है वो छूट गया था तो मैं आपको पता दूँ जो करनल शेर जंग नेशनल पार्क है उसको जो हैं सिम्बल बारा आप ने सुना हो गई है क्योंकि हम ग्रेट हिमाल और यह जो शेर जंग जो है यह फ्रीडम फाइटर है नाहन के तो इसलिए जो है इस रैश्ट्रिय उध्यान को जो है अब करनल शेर जंग में नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है तो यह है डिस्टिक सिर्मौर में नेक्स्ट केस्टन है इस दिस्टिक ऑफ एचपी इस तांगनूर माई हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट यह कहां पे है तांगनूर माई तो यह हैं शिंबला डिस्टिक में तो फ्रेंट्स यह थे कुछ एक क्वेस्टन एचपीजीके से लिटर और जहां तक मुझे लगता ह सब करवा चुकी हूं बट फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई टॉपिक रहे गया है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर लिखके दें मैं वो टॉपिक जो हैं एक दो दिन में बना के आपके साथ में पेश करूंगी और फ्रेंड्स इसी तरह बने रहें चैनल को प् आप आपके साथ